हेलो दोस्तो स्वागत आपका हमारी यूट्यूब चैनल सिबा उनलाइन क्लासेश में दोस्तो हमेशा की तरह मैं हाजर हूँ लेकर आपके लिए टेरिटोरियल आर्मी यानि की टीये की ओपन भरती निकल चुकी है तो कि बहुत यह बड़ी अपडेटे दोस्तो जनवरी 2020 में यह भरती होने वाली है एज लिमिट इस भरती में होगी दोस्तो 18-42 साल अगर आप 18-42 साल के हैं तो आप इस भरती में सामिल हो सकते हैं और बिना कि एजुकेशन कॉलिफिकेशन होगी दसमी यहां बार में पास तो इसमें किस-किस पोस्ट के लिए भरती हैं सेलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा और अधिक जानकारी के लिए हम चलते हैं अपने वेबसाइट पे तो दोस्तो आप देख सकते हैं हम आचुके यहां पर वेब रिख दोशार बीश तो दोशार बीश जन्वरी में जो है कि यहां बहुत ही बड़ी भरती होने वाली है नहीं इस तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टीएँधियरी तोजार बीश डेक्ट्रुल्स अपन टी आई टॉल्क अबाट टोड इस ओपन टी टैट्रुक अर्मी प्रोसेस और एप्लिकेशन फी एन हाउ टो अपलाई गिवन अंडर तो दोस्तो इसमें जो डिटेल्स है पूर नीचे दी गई है मैं आपके लिए बताऊंगा टिये ओपन भरती जोन बाइस पोस्ट तो जोन वन जोन टू जोन त्री एंड जोन फोर चारों जोन के लिए हैं होने भाए है दोस्तो पोस्ट नेयम है आपकी Bapt जोन जोड्यड़ी मतलब जरनरल डूठी किस वोफट कीपर तो दोस्तों यहां पर सुलिदा जेनरल डूटी क्लर्क हाउस कीपर और मैस कीपर की भड़ती होने बाली है यह भड़ती का अगर पेस केल की बात करने तो पंद्राइजार पांस हो से सिक्स्टी नाइन थाउजन फोर हंड्रेट पर मंत मतलब पंद्राइजार पांस हो से उननतर जार चार सो पर मंत की आपकी सेलरी होगी तो बहुत अच्छी सेलरी है दोस्तों यहां पर जॉब लोकेशन के बात करने तो जॉब लोकेशन है दोस्तों आल ओबर इंडिया में सब्सक्राइब की 18-42 साल 2019 यहां पर इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि यह जो नोटिफिकेशन है 2019 दिसंबर लास्ट में लागू मतलब आउट ही थी इसलिए इस भरती में यहां पर यह भरती 2019 लिखा हुआ है तो कंडिडेट्स एज लिमेट फुट भी 18-42 साल होने चाहिए कोई भी एज रिलेक्सेशन नहीं होता है दोस्तों आर्मी में तो आप इस बात को ध्यान में रगां कि अगर आपकी उमर 18-42 साल है तब यह आपके लिए इस भरती में जाना है तो आगे चलते हैं दोस्तों आल करेंडेट्स एप्लिकेशन फीज फ्री मतलब आपके कोई भी एप्लिकेशन फीज नहीं जाए कि एक दम फ्री होगी यह भरती तो बहुत अच्छी बात है कि इस भरती में अपलाई करने के लिए आपको कोई भी आवदन फीज नहीं देना यहां पर बात कर लेते हैं फिजिकल इस्टेंडल टेस्ट की तो हाइट होगी दोस्तों आपके अल पुष्ट के लिए 160 सेंटीमेटर और वेट होगा आपका 50 केजी मतलब किसी भी पुष्ट के लिए अगर आवदन करना चाहते हैं तो आपके हाइट 160 सेंटीमेटर और तो यहां पर रनिंग होगी दोस्तों 1.6 किलोमेटर की और अप्टो 5 मिनट 30 सेंड में गुरूप बन अगर आप 5 मिन तीस सेंड से पहले रनिंग को मारते हैं रनिंग क्लियर करते हैं तो आप के लिए मिलेंगे गुरूप बन जिसमें आपके लिए रनिंग के 60 नंबर, 48 नमर तो sit-ups आपकी 10 होंगी और push-ups होंगी 10 दोस्तों यहाँ पर आपकी chin-up होंगी जो बहुत 10 होंगी और आपकी push-up भी लगवाएंगे इसमें 10 push-up और 10 chin-up लगवाएंगे आपसे और दोस्तों selection procedure आपका होगा फिजिकल test होगा सबसे पहले उसके बाद में medical exam होगा उसके बाद में होगा आपका written exam तो बहुत ही अच्छा है यह दोस्तों तीन चरण में आपका भरती पूरी हो जाएगी education qualification 10th pass with overall 45% and 33% in each subject मलब जो आपका education qualification है वो clerk के भरती के लिए छोड़के मां की सभी के लिए 10 पास होगा और इसको यह open rally होने वाली है दोस्तों और कहां पर होने वाली यह वरती ऑपन रैली होने वाली है यह यह सामवा जेंड के में मतलब आपके लिए भरती के देखने के लिए जेंड के की मतलब जम्मु कस्मीर की सामवा डिस्टिक में जाना होगा तो दोस्तो आज हमने बात की जिस भरती के वारे में वह है टेरिटोरिल आर्में टीय की भरती जो कि 2020 फरवरी में होने वाली है और जें बहुत ही लंबी हो जाएगी तो दोस्तों अगर आपके लिए इस वीडियो को देखने के बाद में कोई भी डाउट आता है तो आप मुझसे कमेंट वक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं मैं आपके हर डाउट को क्लियर करूंगा तो दोस्तों कैसे लगी वीडियो मुझे कमे लिए वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार उम्मिद करता हूँ कि आपने वीडियो को लायक और चैनल को सब्सक्राइब कर करेंगे henra बारत